हमारे चैनल को करें सब्सक्राइब, प्रेस करें बेल आइकन ताकि हर ख़बर सबसे पहले पहुंचे आपके पास। मास इंटरनेशनल स्कूल, एकमी रोड, बल्लोपूर, लहेरिया सरायत दर्भंगा, अफिलियेटेटेटेट तु सीबीसी अप्टो टेन प्लस तु लेवल, देव बोडर विछ ट्रांस्पोर्ट अंधोस्टल फैसलिटी, अड्मिशन ओपन। मेडिकल एवं इंजिनेरिंग परिक्षाओं के लिए सर्व स्रेष्ट सिक्षकों में शुमार, फिजक्स गुरू केके सरद्वारा संचालित, आइडियल पाथ, नाका पांच उमा सिनमा के सामने दर्भंगा। दिल्ली पब्लिक स्कूल कादिराबाद नियर डबलू आईटी दर्भंगा, एड्मिशन इस गूइंग ओन फोर सेशन 2022-23, टीचर्स रिक्वाइड इन दिफेरेंट सब्जेक्ट्स फोर डीटेल्स कॉन्टेक्ट ओफिस, अम मल्टी स्पेश्यलिटी हॉस्पिटल अफ एक केमपस के गेट पर अंदा दुन्द फाइरिंग एक सक्स को मारी गोली, इस वक्त की अब बड़ी खबर सहरसा से सामने आ रही है, जहां सहरसा सिविल कोट के मेन गेट पर अपरादियों ने फाइरिंग की है, फाइरिंग की घटना के बाद कोट परिसर में अफरत अफरी का माहौल हो गया, गोली बारी की घटना से वकील और कोट कर्मी दहशत में आ गए, फाइरिंग की इस घटना में सुसील यादव नाम के एक सक्स को गोली भी लगी है, बताया जा रहा है कि सुसील यादव थोड़े दिन पहले ही जमानत पर जेल से रिहा होकर बाहर आया था, वक किसी काम से कोट पहुँचा था, इसी दोरान उसे निसाना बनाते हुए अपरादियों ने गोली मार दी, सुसील यादव आर्म्स एक्ट के मामले में जेल के अंदर था, लेकिन उसे जमानत मिली और जेल से बाहर आ गया, माना जा रहा है कि जखमी सुसील के साथ रखने वाले लोगों नहीं उस पर फाइरिंग करते हुए जानलेवा हमला किया, कोट के में गेट पर कुल तीन राउंड फाइरिंग की खबर है